आज हम बात कर रहे हैं गुलदाउदी क्रिस्थमम के ऊपर, जिसे गुलदाउदी भी बोलते हैं। लोग कहीं कहीं लोग इसे क्रिस्थमम, सेवंती ऐसे कई नामों से जाना जाता है। तो इस समय आप गुलदाउदी के पौधे की कटिंग लगा सकते हैं, उसकी रिपोर्टिंग कर सकते हैं, या फिर आने वाले सीजन के लिए गुलदाउदी के प्लांट को फ्लावरिंग के लिए तैयार कर सकते हैं। तो वेलकम फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए वीडियो और एक नए टॉपिक पर। आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं गुलदाउदी सेवंती क्रिस्थमम के बारे में। तो आने वाले विंटर सीजन में गुलदाउदी के प्लांट से ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग किस प्रकार से ले सकते हैं, इस समय गुलदाउदी के पौधे पर कौन-कौन से काम कर सकते हैं, कौन से फर्टिलाइज़र डाल सकते हैं, वो सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के माध्यम से प्लांट हैं उन सब की आप कटिंग लगा सकते हैं और कटिंग के माध्यम से ढेरों प्लांट आप तैयार कर सकते हैं। तो मैंने भी कई प्लांटों की कटिंग ऑलरेडी लगा चुकी हूँ और कुछ और प्लांटों की कटिंग मैं लगाऊंगी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा गुलदाउदी क्रिसमस से आने वाले समय में फ्लावरिंग ले सकूं। तो कुछ और पौधों की कटिंग मैं लगाऊंगी और कुछ प्लांटों की मैं रिपोर्टिंग भी करूंगी इस समय। तो सबसे पहले जो भी आपके प्लांट हैं उनकी आप हार्ड प्रूनिंग भी इस समय कर सकते हैं, या फिर जो भी प्लांट है उन सब की कटिंग लेकर आप कटिंग भी लगा सकते हैं और इस तरह से बहुत सारे प्लांट आप विंटर के लिए तैयार कर सकते हैं। तो किस प्रकार से कटिंग लगानी है, एक वीडियो पहले मैं बना चुकी हूँ, आप चाहें तो वो वीडियो देख सकते हैं। तो सबसे पहले ये देखिए, एक प्लांट मैं रिपोर्ट कर रही हूँ। अब बिल्कुल इसी प्रकार से सभी प्लांटों को मैं रिपोर्ट करूँगी और इसकी छोटे-छोटे मैं कटिंग भी लगाऊंगी। और इस प्लांट को अगर आप सिर्फ समर सीजन से बचा लें तो ये प्लांट पूरे गार्डन में आपके सालों साल रहेंगे। तो सबसे पहले मैं इस प्लांट को रिपोर्ट करके मैं दिखाती हूँ। और रिपोर्ट करने के लिए जो सॉइल मैं ले रखी हूँ, ये जो गमले की मिट्टी है, इसी मिट्टी में दोबारा से कुछ और फर्टिलाइज़र मैं ऐड करूँगी। और फर्टिलाइज़र के तौर पर थोड़े समय इसमें कोकोपीट मिला रही हूँ और कोकोपीट के अलावा इसमें थोड़े से राइस हस्क भी मिलाने जा रही हूँ और थोड़े से नीम खली और थोड़े से बर्मी कंपोस्ट। अगर आपके पास बर्मी कंपोस्ट अवेलेबल नहीं है तो उसके जगह सिर्फ आप काव डंग फर्टिलाइज़र भी यूज कर सकते हैं। तो मैं यूज कर रही हूँ बर्मी कंपोस्ट भी और थोड़े से एक काव डंग फर्टिलाइज़र भी ले रखी हूँ। और इन सभी को मिट्टी में मिक्स करूँगी। इसके अलावा इसमें और थोड़े से एक चम्मच के करीब करीब राख मिलाई हूँ और उसके अलावा थोड़े से फंगिसाइड भी मिक्स की हूँ। आप चाहें तो नीम खली भी सिर्फ मिला सकते हैं। अगर आपके पास राख है तो वो भी मिक्स कर सकते हैं। और इसी मिट्टी में पूरे फर्टिलाइज़र को मैं मिक्स करके दोबारा से इस प्लांट को रिपोर्ट करूँगी। और बिल्कुल इसी प्रकार से जितने भी मेरे पुराने प्लांट हैं उसकी मैं रिपोर्टिंग करूँगी। और जब प्लांट की रिपोर्टिंग हो जाएँगे तो इस पर एक ज़रूरी काम जो इस समय आपको करने चाहिए वो है पिंचिंग। तो ये देख सकते हैं सभी प्लांट की रिपोर्टिंग हो चुके हैं। इसमें ये जो प्लांट आप देख रहे हैं ये बाल्टी वाले ऊपर से हार्ड प्रूनिंग कर दी थी और उसे डायरेक्ट बाल्टी में पूरे रूट सहित ही उसे मैं लगा दी हूँ। और ये देखिए कुछ और काम जो आपको इस समय कर लेने चाहिए वो है पिंचिंग। ये देखिए इस तरह से जितने भी आप प्लांट लगाए हैं उस पर इस तरह से आपको थोड़े थोड़े ब्रांच काटनी है ताकि आपके प्लांट घने हो और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांच निकल सके। जितने ब्रांच इसमें निकलेंगे उतने ही मात्रा में फ्लावरिंग भी देखे जा सकते हैं। और जब भी आप उसकी प्रूनिंग करते हैं या फिर हार्ड प्रूनिंग करते हैं तो उस कटिंग को फेंके नहीं, आप अलग से आप इस कटिंग को लगा दें। इस तरह से आप बहुत सारे प्लांट गुलदाउदी के तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये कुछ काम है जो इस समय आपको गुलदाउदी क्रिसमस सेवंती के पौधे पर कर लेने चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आप आने वाले समय में फ्लावरिंग ले सकें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए धन्यवाद।